स्वागत है दोस्तों आपका इस YouTube चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे Grah kise kahate hai, जिसको अंग्रेजी में हम प्लेनेट बोलते हैं। इसकी डेफिनेशन ये होगी कि ग्रह एक खगोलीय पिंड होता है, एक पत्थर का टुकड़ा होता है जो किसी तारे के चारों ओर निश्चित पथ पर चक्कर लगाता है। लेकिन ये इतना बड़ा होना जरूरी है कि अपना गुरुत्वाकर्षण शक्ति पैदा कर सके और उसके कारण खुद का आकार गोल रख सके। यानी कि यहाँ पर कोई भी पत्थर का टुकड़ा ग्रह हो सकता है, लेकिन एक डेफिनेशन है यहाँ पर कि वो जो पत्थर का टुकड़ा है वो इतना बड़ा होना चाहिए कि वो खुद का गुरुत्वाकर्षण शक्ति पैदा कर सके। यानी कि अगर कोई छोटा मोटा एक दो किलोमीटर, पाँच दस बीस किलोमीटर का अगर कोई टुकड़ा है तो वो उसके पास इतना ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं होता है, वो जिस आकार में है वैसा ही रहेगा। लेकिन जो जैसे हमारी पृथ्वी है, मंगल ग्रह है, बाकी ये जो ग्रह हैं, इनके पास इतना गुरुत्वाकर्षण होता है कि अपने आप का जो आकार है उसको गोल कर सकें, उसी को हम ग्रह मानते हैं। ग्रह होने की कुछ मुख्य शर्तें भी होती हैं। पहली शर्त तो ये है कि तारों के चारों ओर चक्कर लगाना, यानी कि जो भी ग्रह होगा अपने तारे के चारों ओर चक्कर लगाएगा, जिस प्रकार जो पृथ्वी है वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। दूसरा यहाँ पर है अपना गुरुत्वाकर्षण बल, यानी ग्रह के पास अपना खुद का गुरुत्वाकर्षण बल भी होना चाहिए, दूसरी चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित करने की शक्ति होनी चाहिए, तभी उसको ग्रह बोला जाएगा। अपने पड़ोसी पिंडों को साफ करना, यानी कि जो ग्रह है वो इतना बड़ा होना चाहिए, इतना गुरुत्वाकर्षण उसका होना चाहिए कि उसके आसपास का जो एरिया होगा वहाँ पर अगर कोई छोटा मोटा पत्थर है या कोई भी चीज़ है तो वो उसको अपनी ओर खींच सके और अपने आसपास का एरिया उसको थोड़ा सा साफ रख सके, तो उसी को एक ग्रह बोला जाता है। हमारे सौरमंडल के अंदर कुल आठ ग्रह हैं, जिसमें पहला ग्रह है बुध, जो सूर्य के बिल्कुल नज़दीक है। उसके बाद आता है शुक्र ग्रह, उसके बाद आती है पृथ्वी, उसके बाद मंगल ग्रह, फिर बृहस्पति ग्रह और फिर शनि ग्रह, अरुण और वरुण। इस प्रकार आठ ग्रह हमारे सौरमंडल के अंदर हैं। और कुछ ग्रहों से जुड़े रोचक तथ्य जान लेते हैं हमारे सौरमंडल से। सबसे बड़ा ग्रह जो है बृहस्पति ग्रह है, सबसे बड़ा ग्रह। सबसे छोटा ग्रह है बुध ग्रह, और सबसे गर्म ग्रह है शुक्र ग्रह, और सबसे ठंडा ग्रह है नेपट्यून, जिसको हम वरुण ग्रह बोलते हैं। और जीवन के लिए अनुकूल एकमात्र ग्रह है जहां पर अभी तक जीवन पाया जाता है। बाकी जो बाकी ग्रह हैं उनके ऊपर जीवन नहीं है लगभग, अभी तक हम यही कह सकते हैं। तो वो ग्रह है पृथ्वी। पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जहां पर जीवन है। तो यही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.